हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लर्निंग आउटकम आधारित लर्निंग गेम सामग्री के अंतर्गत विषय गणित लेके आए हैं, जो कक्षा आठवीं के लिए है। और यह पुस्तक राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा बनाई गई है। किस सत्र के लिए बनाई गई है? तो इस पुस्तक को सत्र 2022-23 के लिए बनाया गया है। चलिए देखते हैं इसकी हम वर्कशीट कौन सी करेंगे। इक्कीस। इसके पहले हमने आपको वर्कशीट 20 तक के प्रत्येक वीडियो डाल चुके हैं। अब आपके लिए हम वर्कशीट 21 लेके आए हैं। वर्कशीट 21 में क्या है? अनुपात। आप अनुपात के बारे में देखेंगे। जैसे एक उदाहरण दिया है आपको, एक डलिया में आठ संतरे और छः नींबू रखे हैं। तो जैसे एक डलिया में कितने? आठ संतरे और छः नींबू हैं, तो ये क्या हो जाएगा? छः बटे आठ, यानी छः बटे आठ। अब छः को तोड़े तो दो गुणे तीन और आठ को तोड़े तो क्या टूटा? दो गुणे दो गुणे दो। एक दो से एक दो कैंसिल हो गया, एक एक दो से ये एक दो कैंसिल हो गया, क्या बचा आपका? तीन। ये तीन लिख दिया और दो का दो में गुणा किया, दो दूनी चार। तो इस प्रकार से क्या आ गया? तीन बटे चार। अब इसको काय में लिखना है हमको? अनुपात में। तो इसको कैसे लिखेंगे? तीन अनुपात चार। जैसे नींबू अनुपात संतरा होगा, उसी प्रकार नींबू कितने हो गए? तीन, और संतरा कितने हो गए? चार। तो ये क्या हो गया? तीन अनुपात चार। ये क्या होगा? तीन अनुपात चार। अब नींबू और संतरे का अनुपात क्या हो गया आपका? तीन अनुपात चार। इसी प्रकार नेक्स्ट आपको दिया, आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। यहाँ दिया है कितने त्रिभुज दिए हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच। और वृत्त कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो त्रिभुज और वृत्त का अनुपात क्या होगा? तो ये हो जाएगा, कितने त्रिभुज हैं? पाँच। और वृत्त कितने हैं? छः। तो ये हो गया पाँच अनुपात छः। इसी प्रकार ट्रॉफी और बिस्कुट का अनुपात क्या हो जाएगा? ट्रॉफी गिन लीजिए, ट्रॉफी कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ट्रॉफी कितनी है? सॉरी, ट्रॉफी कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। और बिस्कुट कितनी है? छः। तो ट्रॉफी एन पहले है और बिस्कुट बाद में है, तो इसका अनुपात क्या होगा? सात अनुपात छः। इसी प्रकार यहाँ पे गेंद कितनी है और बेट कितने देख सकते हैं। तो बेट और गेंद का अनुपात क्या रहा है? तो देखते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः और बेट कितने हैं? तीन। तो बेट और गेंद का तो तीन अनुपात कितना हो जाएगा? ये तीन अनुपात छः या तीन भागित छः होगा। और तीन का भाग किसमें दिए? छः में तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो क्या हो जाएगा? एक अनुपात दो। तो इस प्रकार से उदाहरण दिए हुए थे। अब आपको प्रयास करने के लिए कुछ प्रश्न दिए, उन्हें देखते हैं क्या कौन से प्रश्न दिए। प्रयास कीजिए, अनुपात ज्ञात कीजिए। ध्यान रहे कि तुलना करने में दोनों राशियों की इकाइयाँ समान होनी चाहिए। हमें ये ध्यान रखना है कि हम जब तुलना कर रहे हैं तो दोनों इकाइयों की राशि कैसी होना चाहिए, दोनों राशियों की इकाइयाँ कैसी होना चाहिए? समान होना चाहिए। अभी देखिए उदाहरण बताएंगे आपको। जैसे रुपये पाँच दिया है का पचास पैसे, तो ये पाँच भागित क्या हो गया? पचास। लेकिन यहाँ पे इसकी राशि, इसकी इकाई काय में रुपए में और इसकी इकाई काय में पैसे में। या तो पैसे को रुपए में बदलिए या रुपए को पैसे में। तो देखिए यहाँ पे रुपए को पैसे में बदले तो एक रुपए में कितने पैसे होते हैं? सौ पैसे। तो सौ का पाँच गुणा किए तो पाँच गुणित सौ हो गया, तो पाँच सौ पैसे हो जाएंगे। अब यहाँ एक शून्य से एक शून्य क्रॉस कर दीजिए, ये क्रॉस हो गया। और यहाँ नहीं किए तो चलिए यहाँ गुणा करके बता देते हैं। पाँच का सौ में गुणा की तो पाँच सौ हो गया और पचास, ये एक शून्य से एक शून्य कैंसिल हो गया और पाँच एक कम पाँच, और पाँच से पचास को कितने बार काटे? दस बार। तो कितना आ गया? दस भागित एक। तो अनुपात क्या हो जाएगा? दस अनुपात एक। इस प्रकार से प्रश्न नंबर एक आपको उदाहरण करके दिया हुआ था। इसके बाद प्रश्न नंबर दो जो आपको करने के लिए दिया गया है, प्रश्न एक आपको समझाने के कि इसी प्रकार से करना है। प्रश्न नंबर दो में देखिए, आठ किताबों तथा बीस किताबों से इनका अनुपात क्या होगा? तो इसका अनुपात करने के लिए क्या करेंगे? आठ भागित बीस हो गया। आठ के गुणनखंड तोड़ दिए हमने, क्या टूटे इसके गुणनखंड? दो गुणित दो गुणित दो, गुणा करके देख लो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ। इसी प्रकार बीस के गुणनखंड क्या टूटे? दो गुणित दो गुणित पाँच। अब हम क्या करेंगे, ये दो का भाग दो में दी कितने बार गया? एक बार, एक दो से एक दो कैंसिल हो गया, ये हो गया, ये ये एक दो से ये एक दो कैंसिल हो गया, क्या बचा? दो बटे पाँच। ये दो बटे पाँच लिख दिए। अब इसको अनुपात में कैसे लिखेंगे? इसको अनुपात में लिखेंगे दो अनुपात पाँच। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर दो यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो आठ किताबों और बीस किताबों का अनुपात क्या हो जाएगा? दो अनुपात पाँच। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तीन। देखिए प्रश्न नंबर तीन में क्या दिया हुआ है? एक आयत दिया हुआ है जिसकी लंबाई और चौड़ाई दी है। लंबाई कितनी है? पाँच एक्स और चौड़ाई कितनी है? तीन एक्स। तो लंबाई का चौड़ाई से अनुपात निकालना है, तो लंबाई भागित क्या हो जाएगा? चौड़ाई। लंबाई कितनी है? पाँच एक्स और चौड़ाई कितनी है? तीन एक्स। और ये एक्स से एक्स कैंसिल कर दी, कर दी हमने ये। अब क्या बचा? पाँच बटे तीन। तो अनुपात क्या हो जाएगा इसका? पाँच अनुपात तीन। तो इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक तीन का जो दिया था आयत की लंबाई चौड़ाई, उसका अनुपात क्या हो जाएगा? पाँच अनुपात तीन। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार में क्या दिया है? दो सौ ग्राम, क्या दिया है इसको देखिए आप, दो सौ ग्राम का पाँच किलोग्राम, दो सौ ग्राम का पाँच किलोग्राम, इसको कायम बदलना है, अनुपात में बदलना है। तो हम क्या क्या लिख देंगे इसको? दो सौ भा दो सौ ग्राम भागित पाँच किलोग्राम। अब देखिए इनकी इकाइयाँ समान है क्या? नहीं, इसकी इकाई काय में है? ऊपर वाले की ग्राम में है और नीचे वाले की इकाई काय में? किलोग्राम में। या तो ग्राम को किलोग्राम में बदलिए या किलोग्राम को ग्राम में। तो हमने क्या किए, ये जो पाँच किलोग्राम है इसे हमने क्या किए, ग्राम में बदले। तो आपको मालूम है कि एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं? एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं। कितने ग्राम होते हैं एक किलोग्राम में? एक हज़ार। इसलिए पाँच किलोग्राम में कितना हो जाएगा? पाँच हज़ार। कितना हो जाएगा?
पाँच हज़ार हो जाएगा ये। तो ये दो सौ ग्राम तो है ही, हमने पाँच किलोग्राम को काय में बदले, ग्राम में बदले तो कितना हो गया पाँच सौ ग्राम। तो यहाँ पे ग्राम में बदल दिए। अब ये देखिए यहाँ पे इसके दो शून्य हैं और इसके दो शून्य से इसके दो शून्य क्रॉस हो गए, तो क्या बचा अब दो बटे पचास बचा। अब दो एकम दो और इसको पचास को काटे तो कितने बार कटेगा, पच्चीस बार। कितने बार कटेगा ये, पच्चीस बार। तो क्या आ गया एक बटे पच्चीस, तो इसका अनुपात क्या हो जाएगा एक अनुपात पच्चीस। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर चार भी कंप्लीट होता है। अब यहाँ पे आपको जो लर्निंग आउटकम एम सात सौ आठ उन राशियों की पहचान जो समानुपात में, तो इसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, समानुपात पढ़ेंगे। अब आपको और अनुपात संबंधी प्रश्नों को समझना है तो आप अपनी पाठ्य पुस्तक कक्षा सात के पार्ट आठ में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका जो ये अनुपात वाला, अनुपात वाली वर्कशीट थी इक्कीस यहाँ कंप्लीट होती है। यदि ये वर्कशीट आपके समझ आई तो आप हमारे चैनल ideal Dev Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।